नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो स्माइल यूट्यूब चैनल पर। आज की सबसे बड़ी खबर है एक बेरोजगार छात्रों के लिए, क्योंकि ऐसे बेरोजगार छात्र जिन्होंने बीएड किया हुआ है, उनके बारे में सुप्रीम कोर्ट से बहुत ही बड़ा झटका दिया गया है। और फाइनली मैं आपको बता दूँ, घबराने की ज़रूरत नहीं है जो बीएड वाले कैंडिडेट हैं। फाइनली जो अब तक की जो करंट न्यूज़ है वो मैं अभी डिस्कस करने जाऊँगा गाइस, ठीक है। बहुत सारा यूट्यूब चैनल वाले भ्रम फैला रहे हैं कि ये हमारा फ्यूचर बर्बाद हो जाएगा बीएड वालों का, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, लेकिन अभी गजट आना सुप्रीम कोर्ट का बाकी है, मतलब फाइनल डिसीजन का ऑर्डर आना भी बाकी रह गया है गाइस। गजट होता है जो फाइनल डिसीजन हो जाता है, उसके बाद जो फाइनल डिसीजन होता है, ठीक है, सेमीफाइनल फिर फाइनल, उसके बाद फिर जो गजट पेश होता है, कानून बन जाता है। अभी फ़िलहाल बात मतलब एक तरह से सिग्नल मिला है, लेकिन अभी फाइनल वो सिग्नल ग्रीन है या रेड है ये कंफर्म नहीं कह सकता, ठीक है। बात है KVS में, KVS का जो मैटर है वो 2019 से चलता आ रहा है और फाइनली आज सुप्रीम कोर्ट में बात जो हुई है, डिसीजन जो हुआ है, फाइनली मतलब फाइनल मतलब सेमीफाइनल डिसीजन हुआ है अभी। और जस्टिस संजय किशन जी और जस्टिस सुधीर जी के द्वारा आज वो बात रखी गई है कि प्राइमरी से जो KVS प्राइमरी है वहाँ से बीएड को बाहर कर दिया जाएगा गाइस। अगर ऐसा प्रोविज़न आप आज बना रहे हैं, KVS का पेपर भी ले लिया, KVS के बच्चों से पंद्रह सौ रुपये की फीस भी ले ली गई और तैयारी की बच्चों ने तीन चार महीने लगे रहे, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट कहती है कि भाई एलिजिबल नहीं है। अब एलिजिबल नहीं है किस बिहाफ पर नहीं है? क्या बीएड डिग्री नहीं होती है? क्या बीटीसी वाले बहुत मतलब हाई लेवल पर लंदन अमेरिका से आए हुए हैं करके, या बीएड वाले उस लायक नहीं है, क्षमता कैपेसिटी नहीं है क्या? आपने सिर्फ एक कंपटीशन रखा है, बच्चे ने उसको बीट किया, कंपटीशन मस्ट है गाइस, कंपटीशन बच्चा ने बीट किया है। अब उसमें आपने पहले ही एक रूल पास किया है बीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं। बीएड वालों ने अप्लाई किया, पंद्रह सौ रुपये फीस गई, फीस भी इतनी देखो गाइस कि आम व्यक्ति बेचारा कर्जा लेकर फी पे करे इनकी, KVS को फी पे करे। उसके बाद सुनने को मिले कि बीएड बाहर हो गया। चार पांच साल से न्यूज चल रही है लगातार। वैसे ही डिप्रेशन का शिकार है आजकल का युवा। बीएड हलवा नहीं है, ग्रेजुएशन उसके बाद बीएड करना, क्लासेस करना, प्रैक्टिकल करना, बीएड के बाद फिर सी टेट क्वालिफाई करना, सी टेट क्वालिफाई करना, प्राइमरी टेट क्वालिफाई करना, जूनियर टेट क्वालिफाई करना, तब जाके हम एक एलिजिबल सरकार के लिए कंपटीशन में बैठते हैं। और हवा हवाई में कह दिया कि बीएड बाहर हो जाएंगे, बीएड बाहर हैं।
अभी गजट में देखते हैं, सिग्नल तो है, लेकिन बीएड हम तो फाइनल तब मानेंगे ना, गजट पेश हो जाएगा पूरी तरह से, फाइनल ऑर्डर आ जाएगा हाथ में। कौन सा ऑर्डर नंबर है, क्या पिटीशन दायर की थी, फाइनल कोर्ट केस नंबर क्या है। आपको क्या लगता है जो सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है इस समय, जो बात रखी है, बीएड वाला शांत बैठेगा? बताइए। उनके साथ जो खिलवाड़ हुआ है चार पाँच साल से हो भी रहा है लगातार, उस पर सरकार क्या बोलेगी? कह रहे हैं सरकार और एनसीटी बचाव कर रही है, बीएड के पक्ष में है। पक्ष में होता तो ऐसा निर्णय जो अभी नहीं आया, फाइनल नहीं आया है, ऐसा निर्णय जो अभी सिग्नल मिल रहा है कि बीएड बाहर है, बीएड बाहर है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए ना। बताइए, बीएड खत्म कर दीजिए आप। बाकी जूनियर में कितनी वैकेंसी आती है, कितनी पीजीटी में आती हैं, आप बताइए गाइस। पूछिए शिक्षा आयोग से, पूछिए कमीशन से, पूछिए हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट से वैकेंसी कितनी आती है। बीएड का धंधा बना रखा है कॉलेज और यूनिवर्सिटी से, बीएड हर साल, बीएड हर साल लाखों युवा पास कर रहे हैं। बताइए, चीज़ों को समझने की कोशिश करें, शिक्षा को धंधा ना बनाएं, शिक्षा को एलिजिबल के तौर पर आगे की तरफ बढ़ाएं। आराम से बैठे बैठे जजमेंट सुनाना आसान है। एक विद्यार्थी से पूछो वो कितनी मेहनत करता है, तैयारी करता है कंपटीशन की, और तब आप फाइनल डिसीजन सुनाते हैं कि भाई साहब बीएड बाहर हो जाएगा। अरे भाई साहब क्यों हो जाएगा? पहले प्रोविज़न में क्या था, पहले रूल में क्या था, जो रूल बुक बनाई है एलिजिबिलिटी में क्या था, पहले ही बोल देते या नोट करके कुछ मेंशन कर देते अलग से, एक एक नोटिस जारी कर देते बच्चों के लिए। क्यों डालता वो प्राइमरी प्राइमरी उसमें, या बच्चा क्यों बीएड की तरफ भागता, ज़्यादा से ज़्यादा बीटीसी करता फिर वो, या डीएलएड। तो मेरे हिसाब से तो ये अन्याय है, injustice है बीएड वाले बच्चों के लिए। आजकल का जो शेड्यूल कहता है जिसके अंदर हुनर है वही विनर है। हाँ, योग्यता रखी है बीएड बीटीसी दोनों ही शिक्षा के सर्टिफिकेट हैं, प्रोफेशनल डिग्री है, जिसके अंदर योग्यता है वो अपना कर सकता है। और यूपीएससी में क्या है, चाहे बीए का किया हो, बीकॉम किया हो, बीएससी किया हो, बीटेक हो, बीसीए हो, यूपीएससी ने जो क्वेश्चन पेपर सेट किया उसका जवाब दे दो, नौकरी ले लो, क्या दिक्कत है। अब इसमें एजुकेशन सिस्टम में सुप्रीम कोर्ट ने ये दिया है कि बीएड बाहर हो जाएगा या बीएड बाहर है, तो ये कोई बात हजम नहीं हुई गाइस। उनके जीवन से खिलवाड़ करना है, फ्रस्ट्रेट को और फ्रस्ट्रेट करना गलत है। फिर कहते हैं विद्यार्थी आतंकवादी बन गया, नक्सलवाद ज्वाइन कर लिया, सुसाइड कर लिया, अपराध की तरफ बढ़ गया, चोरी कर ली, डकैती कर ली, लूटपाट कर ली। तो ये समाज और ये सिस्टम करवा रहा है उससे।
वो मजबूर है इन चीज़ों करने के लिए। नौकरी नहीं मिली, बुढ़ापा हो गया। जब एट ए टाइम पर नौकरी का सवाल आया, अच्छे मार्क्स आ रहे हैं बच्चों के, तो उसमें बीएड का घपला ही कर डाला आप लोगों ने। चाहे आप डिसीजन फाइनल दे दो, गजट में भी दे दो बीएड वाला, तब भी बीएड वाला शांत नहीं बैठेगा। सारे एगिटेटर्स हो जाएंगे, प्रदर्शनकारी बन जाएंगे, याद रखना। अपने आप को प्रोटेस्ट करेंगे। प्राइमरी में वैकेंसी ज़्यादा आती है, इसलिए थोड़ा एक, एक आस रहती है कि नौकरी मिल जाए। मजबूरी में वो करना चाहता है, फिर भी कोई उसे होड़ नहीं है आपकी सीट खराब करना। अब निर्देश पारित करने से पहले आप सोच लीजिए बीएड का होगा क्या। इतने जूनियर में वैकेंसी नहीं आ रही है और ना इतना काफ़ी अपर प्राइमरी वैकेंसी आ रही है, ना पीजीटी वैकेंसी आती है। इसलिए मैक्सिमम जो वैकेंसी है वो प्राइमरी एजुकेशन में रहती है, इसलिए बीएड वाला एलिजिबल हो जाता है। नोटिस जारी करने से और गजट पेश करने से बीएड वालों पर अफेक्ट पड़ेगा, लेकिन बीएड वाले शांत बैठने वाले नहीं हैं। वो चाहे राष्ट्रपति से मिलें, चाहे इसकी याचिका ह्यूमन राइट कमीशन में डालें, चाहे कंज्यूमर कोर्ट में जाएं, कहीं भी जाएं, चाहे एनसीटी, चाहे कोई कुछ भी आए, चाहे री याचिका डालनी, डालनी पड़े, या फिर बीएड डिग्री को बंद कर दो, सिर्फ बीटीसी रखो। बीटीसी वाले होंगे एलिजिबल, फिर आगे प्राइमरी में भी होंगे, जूनियर में भी होंगे, एलटी ग्रेड में होंगे, पीजीटी में होंगे, उनको रखो आप। मजाक बना रखा है बीएड बीएड बीएड। दो साल का बीएड हो गया, एक से डेढ़ लाख में बीएड होता है। उसके बाद सुनने को मिले विद्यार्थी को बीएड बाहर हो गया, तो क्या करेगा वो, चुपचाप बैठेगा? तो गाइज ये सब फैसला कागज़ों में ही सीमित रह जाता है और बच्चों का भविष्य जो है ख़राब हो जाता है। इसलिए रिक्वेस्ट है, दरख्वास्त है सरकार से, सुप्रीम कोर्ट से, जो भी फाइनली गजट में मेंशन करें सोच समझ के करें। ये ज़रूरी है बच्चों के हितों के लिए। बराबर कंपटीशन है, जो काबिल है उसे नौकरी मिलेगी। बीएड बीटीसी दोनों ही शिक्षा की डिग्री है और जो हुनर है वो विनर होगा। काफ़ी एग्जाम्स हैं, मैंने अभी एग्जाम जब यूपीएससी का दिया, पीसीएस का दिया, एसएससी सीजीएल दिया, वहाँ तो यही मांगते हैं कि बस डिग्री होनी चाहिए। आप लोगों ने यहाँ खेला खेला खेल दिया। कंपटीशन मतलब होता क्या है? ये कोई कॉलेज और स्कूल थोड़ी पास हो जाएंगे। कंपटीशन का मतलब होता है कि सब बच्चे बैठेंगे, और जिसको ज्ञान है, जिसको नॉलेज है, वो फाइट करेगा और आगे बढ़ेगा, नौकरी लेगा। खिलवाड़ ना करें गाइस, थोड़ा इकट्ठे होकर सब लोग प्रोटेस्ट करें अपने आप को। युवा यूथ यूथ पावर दिखा दीजिए, क्योंकि बीएड की संख्या भारत में तादाद में बहुत लोगों ने मेहनत की है। जिनका लास्ट अटेम्प्ट है उनसे पूछिए, जिनका एक ही बेटा है, दस मेंबर हैं, उनसे पूछिए, जो ताक में बैठा है कि मिलेगी नौकरी मिलेगी नौकरी, उनसे पूछिए। समस्याओं को गंभीर ना बनाए सरकार और सुप्रीम कोर्ट, सोच समझ के डिसीजन दें, रिसर्च करें, तथ्यों पर डिसीजन देना बहुत आसान है। प्रैक्टिकली लोगों से मिले, स्टूडेंट्स यूनियन से मिले कि वो क्या कहते हैं। बेहतरीन काबिल एजुकेशन बनाएं, यही एनईपी कहती है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। तो बस मेरी यही एक प्रार्थना है कि इस चीज़ को गजट में ना लाकर बीएड वालों को भी मौका दिया जाए और हिम्मत दी जाए उनके अंदर। कंपटीशन है, कंपटीशन में दोनों ही व्यक्ति बैठेंगे। यहाँ तक बीटीसी वाले जो पीजी कर लेते हैं वो भी बैठते हैं जूनियर में, उनको कोई रोक नहीं लगा पा रहे आप लोग। ये तो भेदभाव हो जाएगा शिक्षा के अंदर ही। ठीक है, बस मैं इतनी बात रखूँगा कि अपना और बच्चों का भविष्य को सिक्योर करने की जिम्मेदारी सुप्रीम कोर्ट के हाथ में आज। और यही रिक्वेस्ट है कि फाइनल गजट में बीएड को चांस दिया जाए, यही मैं दरख्वास्त करूँगा और यही मैं प्रार्थना करता हूँ। ठीक है, चलिए खुश रहिए जब तक भी फाइनल गजट ना आ जाएगा इस। चलिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।